प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं Amresh Kumar. Spelling error, spelling error आपसे जो है एग्जामिनेशन जब आप लेटरल एंट्री का एग्ज़ाम देने जाएंगे तो आपसे पांच क्वेश्चन जो है स्पेलिंग एरर का आता ही आता है। देखिए यहाँ पे कुछ हम रूल्स बताएंगे जो कि उतना इफेक्टिव तो नहीं है कि आप इस पे बेस्ड आपका लेटरल एंट्री में एग्ज़ाम में जो है क्वेश्चंस पूछता है, लेकिन ये रूल्स आपको ये हेल्प करने के लिए आपको काफ़ी होगा इन फ्यूचर्स अगर आपका पूछ दिया जाता है तो। ठीक है, अभी तक जितने भी एग्ज़ाम्स हुए हैं उसमें जल्दी इस रूल पे बेस्ड नहीं पूछता है, लेकिन इन इन फ्यूचर आने वाले समय में अगर पूछता है तो ये आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है। जनरली जो क्वेश्चन पूछते हैं वो आपका या तो एसएससी में पूछा गया प्रश्न होता है या फिर प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस रिपीटेड करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला रूल कहता है कि अगर कोई वर्ड है और उस वर्ड का अंत एक वॉवेल और एक कॉन्सोनेंट, यानी एक वॉवेल और एक कॉन्सोनेंट के साथ अगर अंत हो रहा है तो उस कंडीशंस में अगर हम लोग उसमें सफिक्स ऐड करते हैं तो वॉवेल है ना, सफिक्स स्टार्ट विद वॉवेल, अगर कोई सफिक्स ऐड तो करते हैं लेकिन वो सफिक्स जो है वॉवेल से स्टार्ट हो तो उस केस में जो कॉन्सोनेंट यूज होने वाले वर्ड होगा वो जो है दो बार रिपीट हो जाएगा, यानी डबल लिखा जाएगा। जैसे यहाँ पे बी बेग है ना, बी ए जी लिखा हुआ है बेग, और इसमें ई डी लगाए प्लस ई डी, तो ये जो ई डी है ये हमारा क्या है, सफिक्स है। ये ई डी यहाँ पे क्या है, सफिक्स है, और ये जो ई डी है यहाँ पे जो ई डी है ये सफिक्स में जो ई है ये एक वॉवेल है, यानी वॉवेल से स्टार्ट होने वाला सफिक्स है। सो यहाँ पे जो आ, इससे पहले जो कॉन्सोनेंट जिसमें ऐड करेंगे, इसमें ऐड करेंगे तो जो कॉन्सोनेंट है जी, इसमें कॉन्सोनेंट कौन सा है, जी। ऐसे तो और भी कॉन्सोनेंट है लेकिन लास्ट कॉन्सोनेंट जो है हमारा जी है, तो जी जो है रिपीट कर जाएगा, यानी दो बार जी जो है हमारा यहाँ पे लिखाएगा। तो इस तरीके से बेग, बेग से ये बेग्ड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, बेग से बेग्ड बन जाएगा। इसी तरीके से आप स्विमिंग, सैडेस्ट, विगर, विगर, बेगर, इस तरीके का जो है वर्ड्स आप बना सकते हैं। उसके बाद दूसरा रूल कहता है कि अगर दो या दो से अधिक सिलेबल वाला वर्ड हो, दो या दो से अधिक सिलेबल वाला वर्ड हो और उसमें सिंगल वॉवेल और सिंगल कॉन्सोनेंट से जो है लास्ट में अंत हो और उसमें सफिक्स जब हम लोग ऐड करें, है ना, तो लास्ट सिलेबल पर जो होगा, है ना, लास्ट सिलेबल वाला जो वर्ड होगा वो जो है दो बार लिखा जाएगा। सिंगल सिलेबल वाला था तो हमारा जो है उतना दिक्कत नहीं था, लेकिन दो वाला में क्या होगा कि कोई भी, है ना, कोई भी हम लोग सफिक्स ऐड करेंगे, चाहे वो वॉवेल से स्टार्ट होने वाला हो या ना हो, ऐसा कोई कंडीशन नहीं होता है। लेकिन जनरली आप जब देखेंगे तो जनरली आपका जो है वॉवेल से स्टार्ट होने वाले केस में ही जो है वो रिपीट करता है। जैसे permit plus A D permitted हो गया। तो परमिट जो है ये दो सिलेबल से है, एक है पर और दूसरा है मिट। तो परमिट जो है दो सिलेबल से बना है। सो परमिट में जो टी है, लास्ट वाला जो कॉन्सोनेंट है वो क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। इस इट मीन्स ये हमारा क्या बन जाएगा, परमिटेड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, परमिटेड हमारा यहाँ पे बन जाएगा। इस तरीके से अकरिंग, कंट्रोलर, बिगनिंग, इस तरीके का वर्ड जो है आपको देखने को मिल सकता है। उसके बाद अगला रूल आपका कहता है कि एल से अंत होने वाले शब्द में यदि आई से पहले, एल से पहले सिंगल वॉवेल हो तो वॉवेल से शुरू होने वाले सफिक्स पर कॉन्सोनेंट डबल हो जाता है। यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, यहाँ पे आपका कहा जा रहा है कि अगर एल से अंत होने वाला कोई शब्द है, कोई भी शब्द एल से अंत होने वाला है, जैसे सिंग, सिंगल, तो सिंगल जो है ये एल से अंत हो रहा है और इससे पहले एक जो है सिंगल वॉवेल है, तो वॉवेल से शुरू होने वाला अगर कोई भी सफिक्स हम लोग ऐड करते हैं तो जो एल है वो क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। जो एल है वो क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। जैसे आप repel plus E N T repellent जो है बन जाता है। सिग-, सिग्नल में सिग्नलिंग होगा, यहाँ पे double L I N G होगा, यहाँ पे सिंगल एल जो है हो गया है, आपका टाइपिंग में थोड़ा एरर हो चुका है। वैसी तरीके क्वायरल, ट्रैवल्ड, इस तरीके का वर्ड जो है हम लोग बना सकते हैं इस रूल के मदद से। यदि साइलेंट जो है ई किसी शब्द में साइलेंट है और वर्ड के साथ वॉवेल से शुरुआत होने वाले कोई सफिक्स का प्रयोग करते हैं तो ई को हटा दिया जाता है। जैसे होप में एक सिंगल वॉवेल वाला यानी सिंगल सिलेबल वाला वर्ड है, तो होप में जो है हमारा ई जो है क्या है, साइलेंट है। तो जब होप में ई जो है साइलेंट है तो वहाँ से हमारा ई को उसको हटा देंगे तो बन जाएगा होपिंग। तो H O P I N G. जैसे लीव में ई डी जोड़ रहे हैं तो लिव्ड हो जाएगा, ड्राइव में ई आर जोड़ेंगे तो ड्राइवर बन जाएगा। इस तरीके का शब्द जो है हम लोग बना सकते हैं। इसी में एक, अ, कुछ एक्सेप्शंस भी है, जैसे आप कह सकते हैं कि, अ, ट्रू प्लस एल वाई जोड़ेंगे तो उस कंडीशन में ई जो है हटाएंगे ही हटाएंगे, नाइन में भी ई हटा देंगे। ये कब ई हटता है, जब ई जो है साइलेंट हो और उससे पहले कोई कॉन्सोनेंट से शुरू होने वाला सफिक्स का प्रयोग किया जाए, जैसे होप प्लस फुल तो होप फुल होता है, तो उसमें फुल में जो लास्ट वर्ड है तो हमारा एल एक में एक हट जाता है। तो यहाँ पे जो है आपका देखेंगे कि इस कंडीशन में ई जो है हमारा हट नहीं रहा है, लेकिन इसका एक, एक एक्सेप्शंस है, ट्रू, नाइन, आर्ग्यू, ये जो है आपका एक्सेप्शंस है। यदि किसी शब्द में सफिक्स फुल का प्रयोग किस, किया जाए तो एल हटा दिया जाता है। जैसे फेथफुल, तो फेथफुल में जो है जो लास्ट में फुल में डबल एल है उसमें से एक एल जो है हम लोग क्या कर देंगे, हटा देंगे। उसी तरीके से यूजफुल हमारा बन जाता है। और अगर किसी शब्द के अंत में डबल एल हो और उसमें सफिक्स ए फुल लगाया जाए, एफ यू डबल एल, तो उस कंडीशन में दोनों में से एक एक एल जो है हटा देते हैं। जैसे स्किलफुल में स्किल में जो है डबल एल है, फुल में भी डबल एल है, तो स्किल में से भी एक एल हटा देंगे और फुल में से भी एक एल हटा देंगे, तो हमारा बन जाएगा skilful, S K I L F U L B I L F U L, wilful जो है हमारा इस तरीके का वर्ड जो है बन जाएगा। उसके बाद अगला नियम आपका कहता है कि सी ई से अंत हो, होने वाले शब्दों के साथ अगर सफिक्स ओ यू एस लगाया जाता है तो ई को जो है आई में बदल देते हैं। जैसे vice plus O U S vicious, malice plus O U S malicious, space plus O U S spacious, इस तरीके का वर्ड जो है हम लोग यहाँ पे बनाएंगे। उसके बाद रूल नंबर सेवन कहता है कि डबल ई से अंत होने वाले शब्दों के साथ सफिक्स का प्रयोग करने पर जो है ई नहीं हटता है। जैसे C plus I N G seeing, agree plus ment agreement, foresee plus I N G foreseeing, agree plus E D agreed. तो इस तरीके का वर्ड जो है हम लोग इस रूल्स की मदद से बना सकते हैं। उसके बाद अगला रूल कहता है आपका कि आई ई से अंत होने वाले शब्द के साथ अगर I N G का प्रयोग किया जाए एज ए सफिक्स के तौर पे, सो आई ई को तो है, आई ई को जो है हम लोग वाई में बदल देते हैं। जैसे लाई प्लस I N G तो एल वाई I N G हो जाएगा, डाई प्लस I N G तो डी वाई I N G हो जाएगा, tie plus I N G tying जो है इस तरीके का जो है वर्ड हम लोग उससे बना सकते हैं उस रूल का प्रयोग करके। यहाँ पे जो है वाई से अंत होने वाले शब्दों में यदि वाई से पहले कॉन्सोनेंट हो तो आई के अतिरिक्त किसी भी सफिक्स का प्रयोग होने पर वाई को आई में बदल देते हैं। जैसे कैरी प्लस ई डी तो वाई को जो है आई में चेंज कर देते हैं carried, happy plus L Y happily, Y को जो है आई में जो है हम लोग चेंज कर देते हैं। किसमें, वाई को जो है हम लोग आई में जो है क्या कर देते हैं, चेंज कर देते हैं। तो इस तरीके से जो है आप यहाँ पे बना सकते हैं, अपने क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी है, जैसे मैरी, मैरी, क्राई, ये जो है कुछ एक्सेप्शंस भी है जिसमें I N G हम लोग जोड़ते हैं तो वाई को आई में हम लोग कन्वर्ट नहीं करते हैं। उसके बाद अगला रूल यहाँ पे कहता है कि वाई के वाई से अंत होने वाले शब्दों में यदि वाई से पहले वॉवेल हो तो यह नहीं बदलता है। जैसे ओवे प्लस ईडी तो obeyed, play plus ER player, pray plus ED prayed. तो इस तरीके का जो है शब्द हम लोग इस नियम के मदद से जो है बना सकते हैं। उसके बाद अगला नियम कहता है कि किसी शब्द में सी के बाद ई आई तथा अन्य किसी अक्षर के सा के सा बाद जो है सामान्यतः आई ई का जो है प्रयोग हम लोग करते हैं, जैसे कंसीव, अचीव, डिसीव। तो ये चीज़ जो है यहाँ पे जो है आपकी कही जा रही है इस स्टेटमेंट के अनुसार। तो I hope कि ये चीज़ जो है आपको समझ में आ रही हो, और अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आप लोग जो है अपने दोस्तों के साथ जो है इसे शेयर कीजिए और उन सभी को बताइए कि बेस्ट टेक्निकल एकेडमी जो है आपको एक ऐसा एकेडमिक चैनल है जहां पे आपको लेटरल एंट्री की तैयारी एक इफ़ेक्टिव तरीके से करवाई जाती है, जिसमें तीन अलग-अलग सब्जेक्ट के तीन अलग-अलग टीचर्स जो है आपको यहाँ पे पढ़ा रहे हैं, जो कि एक बेहतर तरीके से आपको और एक बेस्ट कॉन्सेप्ट के साथ, बेस्ट कंटेंट के साथ आपको जो है यहाँ पे क्लासेस जो है आपको दी जा रही है। सो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ आप लोग जो है इस बात को शेयर कीजिए और I hope कि आप लोग मुझे भली भांति जान रहे होंगे। और अगर आपको किसी तरीके का कोई भी डाउट्स होता है तो आप विकास सर के व्हाट्सएप पे बेहिचक कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे व्हाट्सएप पे भी कमेंट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है seven four eight eight four eight eight four one four five four three. ये जो है हमारा पर्सनल व्हाट्सअप नंबर है, आप इस पे भी जो है मैसेज कर सकते हैं अगर हमारी लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट्स होती है तो। ठीक है, हमारी लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट्स होती है तो आप बेझिझक जो है मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए अब जो है बेस्ट टेक्निकल एकेडमी के बारे में I hope कि आप लोग ज़रूर शेयर करेंगे। मैं आशा करता हूं कि आप लोग ज़रूर शेयर करेंगे, क्योंकि आप लोगों का शेयर ही हमारे लिए एक जो है मेहनत का एक कह सकते हैं कि फल जो है वो हमें मिलेगा। आप लोग जितने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करेंगे उतना ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर आपको और भी कंटेंट प्रोवाइड कराने की जिम्मेदारी हमारी बढ़ती चली जाएगी। और आपको जो है हमेशा कंटेंट जो है बेस्ट देने की हमारी तरफ से पूरी कोशिश रहती है। अगर कोई भी कंटेंट्स या कोई सब्जेक्ट से रिलेटेड है या कोई topic से रिलेटेड डाउट्स हो आपको English में, तो आप बेहिचक हमें जो है मैसेज कर सकते हैं। बाकायदा आपको जो है वो उसका वीडियो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। आपकी डाउट सेशंस को जो है एक अलग से जो है वीडियो बनाई जाएगी जो कि आपको प्रोवाइड किया जाएगा।
ये जो डाउट सेशंस है ये हो सकता है कि आपको जो है बेस्ट टेक्निकल एकेडमी के यूट्यूब चैनल पे या फिर हमारे YouTube channel BCCLE academy पे भी जो है दिया जा सकता है। तो दोनों में से कहीं पे भी जो है आपको अपलोड किया जा सकता है। ओके, तो यहाँ पे चलिए अब कुछ एक्सरसाइज हम लोग जो है यहाँ पे करते हैं जो कि आपके एग्जामिनेशंस के लिए बेहद ही इम्पॉर्टेंट होती है। तो कुछ क्वेश्चंस हम लोग कर लेते हैं कि किस तरीके का क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में पूछा जाता है, क्योंकि ये चीज़ें अगर पता नहीं होगी तो आपको जो है आने वाले समय में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। तो चलिए सबसे पहला एक्सरसाइज का जो है यहाँ पे कई सारे क्वेश्चंस है। तो पहला जो क्वेश्चंस है इसमें जो है चार ऑप्शन दिए गए कि सैटेलाइट का सही स्पेलिंग क्या होगा। सैटेलाइट का जो है सही स्पेलिंग क्या होगा ये आपको जो है बताना है। तो चार ऑप्शंस दिए गए हैं। तो देखिए हम यहाँ पे जो है डायरेक्टली आपको आंसर्स दे रहे हैं। इस तरीके का अगर आप क्वेश्चंस और भी टेस्ट प्रोवाइड करवाना चाहते हैं, ठीक है, तो आपको जो है हम अनाउंसमेंट में हमेशा जो है एक पीडीएफ प्रोवाइड कराते हैं जिसमें जो है आपको क्वेश्चन देते हैं, तो आप उस क्वेश्चंस का सॉल्यूशन जो है ज़रूर किया करें और आप लोग जो है टाइम पे जो है उसका सॉल्यूशंस भी भेजा करें। तो सैटेलाइट का जो सही स्पेलिंग होगा वो ऑप्शन नंबर ए, ए से T E double L I T E होता है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है रिकमेंडेशन। रिकमेंडेशन का सही स्पेलिंग क्या होता है? तो A double C O double M O D A T I O N, recommendation accommodations होता का सही स्पेलिंग होता है। उसके बाद तीसरा है विलन। विलन मतलब जो दुश्मन दुष्ट होता है उसको कहा जाता है। तो विलन का जो सही स्पेलिंग है वो है V I double L A I N, villain जो है ये हमारा सही हो जाएगा। बी जो है हमारा सही है, यहाँ पे जो है ए भी मिसटाइप हो गया है। ओके, उसके बाद फिर जो है आपका फोर नंबर में है डायरिया। डायरिया जो है एक बीमारी है जिसका सही spelling D I A double R H O E A होगा, ठीक है। उसके बाद आपका जो है फिफ्थ नंबर में डिसीव है। डिसीव में जो कि आपको रूल के बेस पे जो है आपको यहाँ पे क्वेश्चंस दिया गया है, तो डिसीव का जो सही स्पेलिंग हो जाएगा D E C I C E I V E जो हो जाएगा डिसीव। उसके बाद है मिसलेनियस। मिसलेनियस में जो है आपका सही स्पेलिंग हो जाएगा आ, आपका ऑप्शन नंबर ए जो कि M I S C E double L A T E O U S जो है दिया गया है। उसके बाद फोर सेवन नंबर में है पैरेलल। पैरेलल का सही स्पेलिंग होता है P A R A double L E L, parallel का जो है सही स्पेलिंग होता है। उसके बाद यहाँ पे जो है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, यहाँ पे जो है आठ नंबर क्वेश्चन में बताना है करप्ट। करप्ट का जो है आपका सही स्पेलिंग हो जाएगा C O R U P T, C O R U P T, option number B. Occasion, occasion का सही स्पेलिंग हो जाएगा O double C A S I O N, option number C. Available, available का सही स्पेलिंग हो जाएगा option number A, A V A I L A B L E. उसके बाद इलेवेंथ नंबर में है जिराफ, ग्रीफ, तो ग्रीफ का सही स्पेलिंग हो जाएगा option number B, G R I E F. And उसके बाद बारह नंबर क्वेश्चन है इमेंस, इमेंस का जो सही स्पेलिंग हो जाएगा वो हो जाएगा I double M E N S E. ये इस तरीके से जो है आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पे जो भी क्वेश्चन हम आपको दिए ये सारा चीज़ें जो है आपको ऑलरेडी जो है आ, बनाना है। तो इस इस तरीके का क्वेश्चन जो है आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो वो आपके लिए बेहतर होगा। प्रैक्टिस करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल पे आ, आपको बेहतर कंटेंट प्रोवाइड कराया जाता है। अगर हमारे कंटेंट से अगर आप संतुष्ट हैं तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ प्लीज़ शेयर कीजिए, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, और उन्हें ज्वाइन करवाइए। और एक इफ़ेक्टिव प्राइस में जो है आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। ओके, अगर फिर भी कोई डाउट्स रहता है, किसी तरीके का कोई भी कंफ्यूजन रहता है तो आप प्लीज़ कॉल ज़रूर करें। ओके।